हाओ जी एक दिन में दुनिया का सबसे अमीरादी बन के दिखाऊंगा हाँ चल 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 निकल निकल और एक बात कान खोल के सुन लिजिए क्या हो चल फोन रख लेकिन फोन तो तू नहीं किया है अच्छा तो एक बात और कान खोल के सुन लिजिए क्या हो मैं फोन रखता हूँ अरी, 10 रुपे, आज का दिन तो अच्छा है, अरी, 20 रुपे, अरी, सला, अरी, 50 रुपे, लगता है करोड़ पती बन जाएंगे, अरी, 100 रुपे, 100 रुपे, अरी, 500, यस, तिवार से टक्राएं करोड़ पती बन जाएंगे, अब मुझे आमीर बनने से कोई ने रोग सकता है, हम तो करोड़ पती बनने वाले थे, यह हम कहां आ गए, करोड़ पती बनने के लिए लेफ्ट जाएं, यस, करोड़ पती बनने के लिए रैट जाएं, करोड़ पती बनने के लिए डांस करो, अच्छा, पहले बोलने चाहिए था ना, लगा अगवाना, मुझे आपका डांस पसंद आया, आप करोड़ पती नहीं, डांसर बनो, मुझे बनना है, मुझे करोड़ पती बनना है, मेरा मुर्वंजन के लिए धन्यवाद, रे यार, ठका दिया साला, भूख भी लग रहा है, तारबूज, अबे भूखना बनकर, हिंदी आता है मुझे, अच्छा, मतलब भाई भाई, मतलब तुम भी यहाँ करोड़ पती बनने आया है, अरी हाँ, लेगिन तुको केसे पता चला, सर पे तरबूज, से में कपड़ा, जंगल में आ गया, हो गया लफड़ा, है, क्या गया गया, आज से ठीक दस साल पहले, हम लोग भी यहाँ करोड़ पती बनने आये थे, तो फिर बना क्यों नहीं, क्योंकि जो इस जंगल में एक बार आता है, वो आपस नहीं जा पाता, क्यों, क्योंकि रास्ता ही नहीं है, क्रोड़ पती तो एक बहाना है, असली मकसद तुम सब को यहाँ लाके फसाना है, देखा, कहां देखा, सामने आगा तब तो दिखेगा, अबे साले, मेरा कहने का मतलब है कि सुना उसने क्या कहा, हम लोग ओको यहाँ फसाया गया है, अब हम लोग यहाँ से कभी बाहर नही ओ देखो क्या लिखा है, हम लोग भी देख रहे हैं, वहाँ दस साल से कुछ लिखा है, लेकिन क्या लिखा है कुछ समझ में नहीं आता, इसका मतलब तुम लोग तीनों अनपड़ है, कैसे, वहाँ लिखा है कोड़पती बनने के लिए लेफ्ट जाए, अरी, चला मेरे अरो को करोड़ पती बनने के लिए खाना खाएं यह कहां लिखा है कहीं लिखा हो खान नहीं है वो जो उसे भूग लगा चलो पिले खाना खाते हैं खाना? यहां खाना नहीं मिलेगा तो? यह पत्ता उत्ता खाना पड़ेगा देखो वो खा रहा है चाहिए कुछ भी हो जाए हम यह पत्ता हुता नहीं खाएंगे तो क्या खाएगा पीज्जा और बर्गर खाएंगे अब भी ओडर करते हैं हलो मेरे लिए एक पीज्जा और बर्गर भेज़ दो हां सर एडिस बोलिए कहां भेजना है हां लिखो हां बोलिए एक घना जंगल के बीच और बीच चार पेड़ के नीचे तीन अनपर लोग के बगल में एक पढ़ा लिखा आदमी खड़ा है महीं भेज़ दो क्या तो समय न आगे जाके लेफ्ट लो ठीक है सर फिल्ट पहुंच गया हाँ पहुंच यह है अब सामने देखो एक दिवा लोगा हाँ है इसमें लिखा दिवार से टकराओ क्रोण पति बन जाओ ठीक है यह लिजी सर आपका पिज्वारू बर्गर थैंकियो ब्रो पगड़ो खाना नहीं यह मज़ा गया सर पैसा पैसा वह जो बाहर में पचास का सो का पांसो का उठाद हो क्या था अच्छा वह आपका था हाँ हमी रखे थे वहां चलो जाओ अरे सर रुकिये क्या हुआ हम इस जंगल में तो आ गए अब इस जंगल से बाहर कैसे निकले मुबाहर रखो तुम भी इस जंगल में फस चुका है क्या हाँ इन लोगों को देखो दस जास यहां फसा हुआ है और हम भी कुछ दर पहले ही फसे हैं और अब तुम भी इस फस चुका है अरे क्या हुआ शाला कितना अच्छा जिंगी था मैंने कब 5,000 रुपे कमाता था अरे चिल्लान का छोड़ो अब तुम अमीर बनने वाला है क्या बाहर दिवाल में क्या लिखा था दिवास से टक्राओ करोड़ पति बन जा और तुम दिवास से टक्राया अब तुम अमीर बनने वाला है, वो कैसे है, चलो मेरे साथ